नमस्कार, TV9 Delhi NCR देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं प्रतिज्ञा कश्यप। आइए देखते हैं Delhi NCR top 9। Delhi में नगर निगम चुनाव को लेकर arvind kejriwal ने कमल नगर मार्केट में रोड शो किया। रोड शो के बाद केजरीवाल ने जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान केजरीवाल ने कहा कि एमसीडी का चुनाव delhi की साफ सफाई का मामला है। केजरीवाल ने कहा कि आपने हमें स्कूल, अस्पतालों को ठीक करने का मौका दिया, हमने सब ठीक कर दिया। मोहल्ला क्लिनिक बनाए, फ्री बिजली दी। BJP पर निशाना साधते हुए केजरीवाल ने कहा कि इन्हें आपने सिर्फ साफ सफाई का काम दिया था, वो भी ठीक से नहीं कर पाए। इन्होंने delhi को कूड़ा कर दिया है। साथ ही कहा कि BJP प्रचार के लिए 7 राज्यों के मुख्यमंत्री और 17 केंद्रीय मंत्री लेकर आई। अगर एमसीडी ठीक से काम करती तो उन्हें इतने लोगों को लाने की जरूरत नहीं पड़ती। एमसीडी चुनाव को लेकर प्रचार प्रसार के बीच manish sisodia ने वेस्ट विनोद नगर के मां नैना देवी मंदिर से डोर टू डोर कैंपेन की शुरुआत की। TV9 ने उनसे इस कैंपेन से जुड़े कई सवाल किए। इन सवालों का जवाब देते हुए सिसोदिया ने कहा कि मां के आशीर्वाद से अच्छी जीत मिल रही है, एमसीडी में बुरा हाल है। अब लोग कह रहे हैं कि arvind kejriwal को मौका देना चाहिए। आरडब्ल्यूए को मिनी पार्षद बनाने के सवाल पर सिसोदिया ने कहा कि आरडब्ल्यूए के लोग समय निकालकर गली मोहल्ले के काम कराते हैं, उन्हें एमसीडी से जूझना पड़ता है, इसलिए अब आरडब्ल्यूए को मिनी पार्षद बनाकर ऑफिशियल दर्जा दिया जाएगा। सिसोदिया ने BJP पर निशाना साधते हुए कहा कि जुमले और शिगूफे भारतीय जनता पार्टी का काम है, हम जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं। पहले भी सारे काम किए, अभी भी करेंगे। साथ ही कहा कि जनता BJP के वीडियो से बोर हो चुकी है। एमसीडी चुनाव को लेकर सभी पार्टियां अपने राजनीतिक दांव पेच में लगी हैं। इसी बीच arvind kejriwal ने ऐलान किया कि अगर एमसीडी में आम आदमी पार्टी की सरकार बनती है तो आरडब्ल्यूएज को मिनी पार्षद बनाया जाएगा। केजरीवाल के इस ऐलान पर BJP ने पलटवार किया है। delhi BJP अध्यक्ष आदेश गुप्ता ने केजरीवाल पर निशाना साधते हुए कहा कि ये घोषणा केवल एक चुनावी जुमला है। आदेश गुप्ता ने कहा कि आरडब्ल्यूए के साथ मिलकर निगम जागरूकता अभियान चलाती है। सरकार और आरडब्ल्यूए के बीच सहयोग पहले से ही चलता रहा है, लेकिन केजरीवाल लोगों को एक बार फिर झांसा दे रहे हैं। वहीं BJP सांसद रमेश बिधूड़ी ने कहा कि सत्येंद्र जैन की तरह ही केजरीवाल की याददाश्त चली गई है। इससे पहले केजरीवाल ने कहा था कि delhi में मोहल्ला सभा बनाएंगे और उससे पूछकर ही delhi में काम करेंगे, लेकिन पिछले 8 साल में कितने मोहल्ला सभा बने, उनसे पूछकर केजरीवाल ने कितने काम किए, उन्होंने शराब के ठेके क्या मोहल्ला सभा से पूछकर खुलवाए। arvind kejriwal के आरडब्ल्यूएस को मिनी पार्षद बनाने वाले बयान पर BJP प्रवक्ता Sambit Patra ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर delhi के मुख्यमंत्री arvind kejriwal पर निशाना साधा। Sambit Patra ने कहा कि साल 2013 में आम आदमी पार्टी ने कहा था कि विधानसभा में अगर हम जीतेंगे तो दिल्ली नगर स्वराज बिल लेकर आएंगे और पूरे दिल्ली में मोहल्ला सभा के माध्यम से सभी विधानसभा के विकास के काम होंगे, लेकिन आप ऐसा कोई बिल लेकर नहीं आए। केजरीवाल फिर से झूठा वादा कर रहे हैं। साथ ही Sambit Patra ने कहा कि इन केजरीवाल सरकार ने 12 विधानसभाओं को मोहल्ला सभा के नाम पर 20 करोड़ रुपए दिए, ये पैसे कहाँ गए आज तक किसी को पता नहीं। एमसीडी चुनाव में पार्टियां जोर शोर से बड़े बड़े वादे कर रही हैं। इसी कड़ी में BJP ने कहा है कि जहां झुग्गी वहां मकान मिलेगा। केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने कहा कि जहां झुग्गी वहां मकान के तहत हाल ही में pm modi ने विज्ञान भवन से कालकाजी में बनाए गए 3000 से ज्यादा ईडब्ल्यूएस फ्लैटों की चाबी सौंपी है। हरदीप सिंह पुरी ने कहा कि जेलरवाला बाग में भी एक प्रोजेक्ट है जिसमें बड़ी संख्या में फ्लैट्स बनाए गए हैं। इस योजना के लगभग 10 लाख लाभार्थी होंगे। केंद्र सरकार लगातार गरीबों के लिए काम कर रही है। मौके पर हरदीप सिंह पुरी ने कहा कि जो अनियमित कॉलोनी है उनमें पीएम उदय योजना के तहत 50 लाख नागरिकों को लाभ मिलेगा। साथ ही कहा कि दिल्ली की 2 करोड़ आबादी में से 1 करोड़ 35 लाख नागरिक रीडेवलपमेंट का लाभ उठाएंगे। दिल जीता है दिल्ली जीतेंगे के वादे से दिल्ली कांग्रेस ने एमसीडी चुनाव को लेकर मेरी चमकती दिल्ली घोषणा पत्र 2022 जारी किया। इस मैनिफेस्टो में कांग्रेस ने कई वादे किए हैं, जिसमें हर घर साफ जल की व्यवस्था, दिल्ली के हर घर में आरओ की व्यवस्था की बात कही गई है। कांग्रेस ने अपने मैनिफेस्टो में एमसीडी स्कूलों में डे बोर्डिंग स्कूल खोलने का वादा किया है, जिससे दिहाड़ी मजदूर अपने बच्चों को स्कूल छोड़कर काम पर जा सकेंगे। इसके साथ ही कांग्रेस ने कहा कि पिछले हाउस टैक्स को माफ किया जाएगा और जो नए टैक्स होंगे उन्हें 50% कम कर दिया जाएगा। मौके पर 15 साल से BJP एमसीडी की सत्ता में है, लेकिन कोई एक चेहरा नहीं है, इसलिए BJP को एमसीडी चुनाव में भी पीएम के चेहरे का इस्तेमाल करना पड़ रहा है। दिल्ली कांग्रेस प्रभारी डॉक्टर अजय कुमार ने कहा कि जिस तरह केजरीवाल और आपने धोखा दिया है उसे दिल्ली की जनता जवाब देगी। कांग्रेस ने दिल्ली को चमकाया है, कांग्रेस ही चमकाएगी। साथ ही कहा कि केजरीवाल है तो टाइफाइड और डेंगू मुमकिन है। दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal का एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है, जिसमें एक महिला केजरीवाल से पूछ रही है कि आपने मफलर क्यों नहीं पहना, जिसके जवाब में केजरीवाल ने हंसते हुए कहा कि अभी ठंड नहीं आई है। दरअसल arvind kejriwal 29 नवंबर को चुनाव प्रचार करने चिराग दिल्ली पहुंचे थे, जहां एक महिला ने केजरीवाल से मफलर पर सवाल पूछा था। अब ये वीडियो सामने आने के बाद लोग तरह-तरह की प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। दिल्ली आबकारी नीति मामले में ईडी ने गुरुग्राम के एक कारोबारी अमित अरोड़ा को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार अमित अरोड़ा दिल्ली के डिप्टी सीएम manish sisodia का करीबी बताया जा रहा है। ईडी का आरोप है कि अमित अरोड़ा, दिनेश अरोड़ा और अर्जुन पांडे manish sisodia के करीबी हैं और इन्हीं लोगों ने मिलकर शराब लाइसेंसधारियों से मिले पैसों को ठिकाने लगाया है। अमित अरोड़ा वही शराब कारोबारी है जो BJP के स्टिंग ऑपरेशन में भी दिखाई दिया था। इससे पहले वो 37 कंपनियों में डायरेक्टर के पद पर था। दिल्ली आबकारी नीति मामले में अब तक ईडी ने कुल 5 लोगों को गिरफ्तार किया है।
दिल्ली एम्स का सर्वर लगातार आठवें दिन भी खराब रहा। एम्स प्रशासन का कहना है कि सर्वर रिस्टोर करने की कोशिश की जा रही है। हालांकि आधिकारिक सूत्रों की माने तो सर्वर पर ई हॉस्पिटल डेटा रिस्टोर कर लिया गया है। एम्स ने दो सिस्टम एनालिस्ट को काम में लापरवाही बरतने के आरोप में कारण बताओ नोटिस जारी करने के बाद निलंबित कर दिया। एम्स प्रशासन ने अब चार नए सर्वर को स्थापित करने का फैसला किया है। इन चारों सर्वरों को एम्स के ओपीडी, आईपीडी और इमरजेंसी वार्ड के लिए स्थापित किया जाएगा। सर्वर स्थापित होने के बाद मरीजों के bill, UHID card, lab report, ये सभी काम ऑनलाइन हो पाएंगे। आपको बता दें कि 23 नवंबर की सुबह एम्स का सर्वर हैक हुआ था, जिसके बाद से ही एम्स में सभी काम मैनुअली हो रहे हैं। वहीं मामले में दिल्ली पुलिस की intelligence fusion and strategic operations यानी आईएफएसओ की टीम ने 25 नवंबर को जबरन वसूली और साइबर क्राइम का मामला दर्ज किया था। इसी के साथ Delhi NCR TOP 9 में आज के लिए फिलहाल इतना ही। बाकी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए TV9 Delhi NCR. नमस्कार।
Delhi NCR की हर छोटी बड़ी खबर जानने के लिए सब्सक्राइब करें अपना पसंदीदा चैनल TV9 Delhi NCR. साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक। फेसबुक पर हमें सर्च करें at the rate TV nine Delhi N C R. वहीं ट्विटर पर हमें फॉलो करें at the rate T V nine Delhi N C R पर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करने के लिए सर्च करें at the rate T V nine Delhi N C R.